नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV पर। मैं हूं मनोज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Mudda Aapka. आज हम बात करेंगे रक्षा क्षेत्र में मेक इन इंडिया के असर की। रक्षा के क्षेत्र में भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए कई कदम उठाए जा रहे हैं। इन कदमों का नतीजा अब दिखने भी लगा है। भारत के रक्षा उद्योग को बढ़ावा देने के लिए वित्त वर्ष 2021-22 में रक्षा मंत्रालय ने देशी कंपनियों से चौंसठ फीसदी खरीद का लक्ष्य तय किया था। मंत्रालय ने इस लक्ष्य को ना सिर्फ पूरा किया है बल्कि उससे ज़्यादा खरीद की है। रक्षा क्षेत्र में मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने एक और बड़ा कदम उठाया है। इसे बढ़ावा देने के लिए रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया में संशोधन किया गया है। रक्षा क्षेत्र में मेक इन इंडिया के असर पर चर्चा करेंगे और इससे संबंधित विभिन्न पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे। चर्चा करने के लिए खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मेरे साथ SIDM के DG Sunil Mishra ji हमारे साथ हैं। सुनील जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Sansad TV पर। और हम बात करेंगे रक्षा विशेषज्ञ lieutenant general retired Satish Dua ji से। सतीश जी, आपका भी स्वागत है। और बात करेंगे एमक्यू लिमिटेड के एमडी नीरज गुप्ता जी से। नीरज जी, आपका भी स्वागत है। और शुरुआत नीरज जी मैं आपसे ही करूंगा, क्योंकि जैसी मेरी जानकारी है कि पच्चीस, करीब 25 साल पहले आपने एक सफ़र शुरू किया था रक्षा के क्षेत्र में, जो स्वदेशी तकनीक को कैसे बढ़ावा दिया जाए, कैसे उसमें निर्माण सामग्री की जाए, इस तरह का बढ़ावा आपने दिया था। और आज करीब 100 देशों को आप आपूर्ति कर रहे हैं रक्षा से जुड़े विभिन्न उत्पादों की। आप कैसे देखते हैं रक्षा के क्षेत्र में जब हम मेक इन इंडिया की बात करते हैं इसके असर को?
नमस्कार साहब। सबसे पहले तो मैं ये बोलूंगा कि आत्मनिर्भर भारत का जो एक सपना हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो किया और इंडिया को सेल्फ रिलायंस के लिए, तो ये जो सपना है उनका आत्मनिर्भर भारत का, ये पांच मुख्य पहलू पे है।
जी।
Economy, infrastructure, system, vibrant democracy and demand. ये सब ना ही केवल एक सेल्फ सेंटर्ड है चीज सिस्टम, बट जबकि पूरे समाज की मैं बोलूंगा खुशहाली, cooperation, peace of the world community को ध्यान में रख के आत्मनिर्भर भारत का हमारा ये मुद्दा हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने सोचा।
जी।
Self sufficiency in defence is of strategic independence.
और ये ना ही केवल जो है हमारी अपनी जरूरतों को ध्यान में रख रहा है, बाकी बल्कि एक्सपोर्ट को काफी बढ़ावा दे रहा है। और जैसा साहब आपने बोला कि पिछले 25 सालों से जो है हम लोग जुड़े हुए हैं
जी।
रक्षा उत्पादन की मैन्युफैक्चरिंग से, हमने साहब एक बहुत बड़ा सी चेंज देखा है अपने डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग और खास तौर से जो गवर्नमेंट का जो इस समय जो पुश है डिफेंस इंडस्ट्री को बढ़ावा देने का, ये सब हमने कभी भी नहीं देखा।
जी।
और भारत सरकार ने मोदी सरकार के नेतृत्व में इसको एक अहम, I would say, एक अपॉर्चुनिटी के रूप में सेल्फ रिलायंस बनाने का सोचा और एक ये क्रिटिकल सेक्टर है अपने लिए।
जी आ, बिल्कुल, जो जो चुनौतियां हैं वो भी मैं आपसे समझने की कोशिश करूंगा, लेकिन Sunil Mishra जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं इस बात को कि चौंसठ फीसदी का मंत्रालय ने एक लक्ष्य रखा था कि हम जो स्वदेशी कंपनियां हैं, जो हमारी कंपनियां हैं, भारत की कंपनियां हैं, उनसे हम रक्षा उत्पाद खरीदेंगे, जो अलग अलग तरह की उपकरण बनाते हैं वो अपनी कंपनियों से खरीदेंगे। उस लक्ष्य को ना केवल पूरा किया बल्कि उससे ज़्यादा खरीद की गई है। इस परिवर्तन को आप कैसे देखते हैं? क्योंकि अगर मैं बात करूं चौदह से पहले तमाम तरह के सवाल उठते थे कि किस देश से भारत को कौन सा रक्षा उपकरण लेना चाहिए, कौन सा नहीं लेना चाहिए, वो देश देगा या नहीं देगा, और अब एक बड़ा परिवर्तन, इसे आप कैसे देखते हैं?
देखिए, ये जो बदलाव है जिसकी अभी नीरज बात कर रहे थे, वो एक तो सरकार की मंशा में है और वो मंशा पिछले कुछ सालों से उसकी नीतियों में रिफ्लेक्ट हो रही है।
जी।
जो पिछले पाँच सात सालों से नीतियाँ बन रही हैं वो इस चीज़ पर केंद्रित हैं कि हमारी जो घरेलू उद्योग है, चाहे वो डिफेंस पीएसयूज़ हों, चाहे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की नई बनी हुई सात और पीएसयूज़ हों, या प्राइवेट सेक्टर हो।
जी।
प्राइवेट सेक्टर में जो बड़े ओईएम्स हैं वो हों, या मंझोले और इस नीरज गुप्ता जी की जो कंपनी है एमकेयू, उस तरह की कंपनी जो आ, कहीं दूर बैठ करके उत्पादन कर रहे हैं उसका, वो हों, उनको एक मुफीद एनवायरनमेंट मिल पाए।
जी।
और मुफीद एनवायरनमेंट मिलेगा तो हमारे यहाँ का जो एंटरप्रेन्योर है वो बहुत काबिल है, और हमारा जो इस देश का सेरिब्रल एसेट है वो भी वर्ल्ड क्लास है, और उसको जिस वक्त सही और मुफीद एनवायरनमेंट मिल जाता है तो वो अपनी दिशा और गति अपने आप ढूंढ लेता है।
जी।
सरकार ने जो काम किया है पिछले कुछ सालों में, वो नीतियाँ अच्छी बना दी हैं और जैसा कहा गया कि पुश दिया है इस एक्टिविटी को।
जी।
वो अब रिफ्लेक्ट हो रहा है कि जो टारगेट रखा गया था वो टारगेट साल पूरा होने से काफ़ी पहले ही उसको सरपास कर गया।
जी।
तो मेरे ख्याल से नियत, दिशा और गति और एनवायरनमेंट, ये सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक हैं।
जी,
आने वाले समय में हम लोगों को और भी चैलेंजेस अभी आएंगे, जो चैलेंजेस अंतर्राष्ट्रीय स्टेज पे देखने को मिल रहे हैं, उसका असर हम लोगों के ऊपर भी आएगा।
जी।
और वो चैलेंजेस हमारे यहाँ का जो एंटरप्रेन्योर है उसको अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करने में टाइम नहीं लगेगा।
क्या क्या सुनील जी, मैं एक बात आपसे भी समझना चाहता हूं कि क्या एक ये सोच का परिवर्तन है बहुत बड़ा? ऐसा नहीं था कि पहले काम नहीं हो रहा था, चौदह से पहले काम नहीं हो रहा था, चौदह के बाद एक जो सोच बदली है कि रक्षा के क्षेत्र में भारत आत्मनिर्भर बने, और चौदह से पहले हम ये सोचते थे कि भारत अंतर्राष्ट्रीय समझौते रक्षा के क्षेत्र में बहुत करता था, क्या खरीदा जाए क्या नहीं खरीदा जाए, और उसको लेकर कंट्रोवर्सी भी होती थी तमाम तरह की, हमने देखा बोफोर्स के समय क्या हुआ था। लेकिन अब एक बड़ा परिवर्तन, तो क्या ये सोच का भी एक परिवर्तन है?
देखिए, सोच का तो बहुत बड़ा असर पड़ता है।
जी।
जब सोच सही होगी और कोई हौसला बंधा देगा, और उस हौसला बंधाने पे जो कथनी है उसका करनी में फ़र्क नहीं रहेगा, तो विश्वास इंडस्ट्री का भी बढ़ेगा, वो भी रिस्क लेगा। रिस्क ले, अच्छा, ये कॉम्प्लेक्स सेक्टर है, इतना आसान नहीं है। अभी जो आत्मनिर्भरता की आप बात कर रहे हैं, उसमें ऑटोमोबाइल सेक्टर में जैसे मैं एक एग्जांपल लूँ, किसी को कहे कि आप कहें कि साहब एक पुर्जा एक किसी कार का बनाना है या उसका स्टीयरिंग सिस्टम बनाना है, तो वो जो उसको ऑर्डर्स मिलेंगे वो उस कंपनी से मिलेंगे दसियों हज़ार या कुछ लाख की क्वांटिटी होएगी।
जी,
हमारे जो डिफेंस के सिस्टम्स और प्लेटफॉर्म्स हैं उनमें नंबर्स बहुत कम होते हैं।
जी।
तो वो जो नंबर्स कम हैं तो उसमें इकॉनमी ऑफ स्केल नहीं आती है। तो जो चीज़ मान लीजिए कोई इंटरनेशनल सप्लायर हमें दे रहा था, अगर फ़र्ज़ कीजिए वो पाँच रुपए की दे रहा है, तो यहाँ पर चूंकि हमारे नंबर्स कम होंगे और नया आदमी उसका नया मोल्ड बनाएगा, नया उसका पूरा डिज़ाइन तैयार करेगा, तो हो सकता है उसको पाँच रुपए में उसकी कॉस्ट नहीं आए, और उसकी कॉस्ट हो सकता है कि वो पाँच हज़ार रुपये आ जाए उसको।
जी,
तो उसको ऑफसेट करने के लिए, उसको कवर करने के लिए हमारे बहुत सारे लोगों जो हैं, जो इंडस्ट्री है वो एक्सपोर्ट जब तक नहीं करेगी तब तक उसको रिक्वायर्ड क्वांटिटी नहीं मिलेगी।
जी, जी, जी। जो एक्सपोर्ट की बात आपने की, एक बहुत बड़ा बदलाव सतीश दुआ जी देखने को मिल रहा है कि पिछले पांच छह सालों में रक्षा निर्यात छह गुना बढ़ा है। आज पिछहत्तर से अधिक देशों को मेक इन इंडिया रक्षा उपकरण और सेवा प्रदान की जा रही है। आ, इस बदलाव को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, जैसे अभी मिश्रा जी बता रहे थे कि हम हमारे इस डिफेंस प्रोडक्शन में, डिफेंस इक्विपमेंट में स्केल्स बहुत कम होते हैं।
जी।
और कुछ साल पहले तक जब आपने जिक्र किया कि उस टाइम तक क्या कुछ नहीं हो रहा था, ऐसा नहीं है। हमारे पास, मैं ये इस तरीके से बताना चाहूंगा कि हमारे हमारे देश में दो कमियां थी, एक टेक्नोलॉजी गैप था और दूसरा फंडिंग की कमी थी।
जी। जी।
हॉट टेक्नोलॉजीज हमारे पास नहीं थी। जो भी हम प्रोडक्शंस करते थे हमारे ज्यादातर हम पब्लिक सेक्टर पीएसयूज पर आधारित थे। और तब ये देखा गया कि दूसरी तरफ फंड्स भी उसी उसी वजह से हमारे पास फंड्स की कमी थी। अब तो हम लगातार इंपोर्ट करते जा रहे थे मेजरली अपने इक्विपमेंट, और तभी तो आप देखते हैं कि आज हमारी रशिया पे डिपेंडेंसी कितनी ज्यादा है। ये इस यूक्रेन की लड़ाई में साफ उभर के सामने आ रहा है। हम हमारे ये हमारे जो हमारा इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक स्टैंड है उसको भी प्रभावित कर रहा है।
जी।
तो 2016 में जब सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी, उस वक्त मैं कोर कमांडर था कश्मीर में,
जी।
तो सर्जिकल स्ट्राइक के एवज में हमें तैयारी करनी पड़ी थी जब कि आ, हमें भी तैयार रहना है आ, अगर कोई कंटीजेंसी हो और अगर हमारे ऊपर जवाबी हमला हो जाए। तो तब हमने ये पाया कि बहुत मुश्किल हो रहा था जिन जिन ओईएम्स के पास या फॉरेन मैन्युफैक्चरर्स के पास हम जाते थे सामान लेने के लिए, तो मुश्किल हो रहा था क्योंकि सबकी प्रोडक्शन कैपेसिटीज के हिसाब से हमें सामान मिलता था। हमने लिहाजा ये रियलाइज किया कि जो हमें देने को तैयार भी थे तब भी हमारे को इतना वक्त लगना था जो कि हमारे लिए ऑपरेशनली एक्सेप्टेबल नहीं था।
जी।
तो तब एक एक ज्यादा तेजी पकड़ी सरकार ने और 2016 के एंड में, तब मैं चीफ ऑफ आईडीएस आ गया था, हमने एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप नाम की एक स्कीम तैयार की और उसमें ये कहा गया कि प्राइवेट मैन्युफैक्चरर्स इंडिया के विदेश विदेशियों के प्राइवेट बड़े बड़े मैन्युफैक्चरर्स के साथ में साझेदारी करेंगे, जिससे कि वो टेक्नोलॉजी भी लाएंगे और फंडिंग भी लाएंगे, और फिर वो सिर्फ न सिर्फ हमारे भारतीय सेनाओं के लिए प्रोड्यूस करेंगे हिंदुस्तान में, बल्कि जॉइंट वेंचर्स जो हैं वो बाहर एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। जैसे कि अभी भी कहा गया कि एक्सपोर्ट करना बहुत जरूरी है, तभी उनकी स्केल्स बनेंगे।
जी।
और तब से ये तेजी ऐसी पकड़ी जो जो पॉलिसीज चेंज हुई हैं, जैसे कि अभी हमने सुना कि इवन जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज हैं उनकी भी सात पीएसयू सात इकाइयां बना दी गई हैं, और और ऐसे कई बदलाव आए हैं जिसमें से एमएसएमई जो कई छोटे प्रोडक्ट्स हैं, आई मीन एमकेयू नीरज साहब यहाँ बैठे हैं, इन, इन, इनको भी कितने ऐसे सक्सेसेस मिली हैं। तो अब चाहे वो ड्रोन्स हों या ऐसे कई प्रोडक्ट्स हों, तो एमएसएमईज को और छोटी कंपनियों को भी और इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं। चौसठ परसेंट की आपने भी जिक्र किया।
जी।
अगर हम कुल मिला के ऐसे इंसेंटिव्स देंगे तो तभी हम आत्मनिर्भरता की तरफ बढ़ सकेंगे।
जी।
और मेरी समझ से ये बहुत वेलकम कदम है जो पिछले कुछ सालों में हमने लिया है। थोड़े थोड़े ही समय में हम इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे तरीके से, कारगर तरीके से देख पाएंगे। तो हमारी सेनाओं को भी इस पर मतलब हमारे को एक रीअश्योरेंस लेवल होता है कि अंदर ही हमारे देश में प्रोडक्शन हो रही है, ये सर्ज कैपेसिटीज करके हमें जब ज्यादा जरूरत तो हम ज्यादा बढ़ा सकते हैं।
जी।
और रही बात लास्ट लास्ट आखिरी चीज मैं ये कहना चाहूंगा कि रही बात अगर top of the rack quality से अगर हल्की क्वालिटी अगर हम आज हमारे पास कम भी है, जब हम भारतीय प्रोडक्ट्स लेना शुरू कर देंगे तो उसके बाद प्रोडक्ट इंप्रूवमेंट के जरिए ये ये तरीका रास्ता अपनाया जा सकता है कि प्रोडक्ट इंप्रूवमेंट के जरिए हम बाद में प्रोडक्ट्स को बेहतर भी कर लेंगे।
जी जी, एक क्वालिटी का भी बहुत बड़ा एक सवाल है, लेकिन नीरज जी मैं आपसे ये समझना चाहता हूं कि पिछले पाँच सात सालों में यह बात ठीक है, रक्षा के क्षेत्र में टेक्नोलॉजी को बढ़ावा दिया गया, फंडिंग को बढ़ावा दिया गया। अगर पॉलिसीज की मैं बात करूं तो रक्षा निर्माण के लिए साढ़े तीन सौ से भी अधिक नए औद्योगिक लाइसेंस जारी किए गए, जबकि 2001 से 2014 के बीच दो सौ लाइसेंस सिर्फ जारी किए गए थे। अगर सरकार के स्तर पे हम देखें तो तमाम तरह के ऐसे पॉलिसी में परिवर्तन किए गए या संशोधन किए गए, ऐसे कदम उठाए गए जिससे जो Defence Sector है उसको राहत मिली है। आप इसे कैसे देखते हैं? कौन सा ऐसा नीतिगत फैसला रहा जिसने इस सेक्टर को बढ़ावा देने का काम किया है?
मैं साहब ये बोलूंगा कि 2014 के पहले और 2014 के बाद इतने सारे मसलों में चेंजेस आए। सबसे पहला कदम तो मैं बोलूंगा कि डिफेंस मिनिस्ट्री का जो एक जो कोऑपरेटिव अप्रोच जो पैदा हुई,
जी,
वो एक मतलब पहले मैं बोलूंगा साहब 2014 के पहले जो है even visiting to South Block was a big hassle for us. आज तो सर वहां बुला बुला करके मीटिंग्स होती हैं, इतना कंसल्टेटिव मोड जो डेवलप हो गया है, खासतौर से ये वेबिनार्स वगैरह और सबके जरिए, एंड और मतलब अब सब ऐसा लगता है डिफेंस मिनिस्ट्री सर मिनिस्ट्री नहीं है, वो एक हमारी अपनी मिनिस्ट्री है। सबसे बड़ा तो मैं सोच का ये परिवर्तन बोलूंगा।
जी। जी।
गुड इंटेंट है, ट्रांसपेरेंसी है, कोऑपरेटिव अप्रोच है, लोकल प्रोक्योरमेंट को पॉजिटिव लिस्ट के जरिए बढ़ावा दिया जा रहा है। और सर जो एक्सपोर्ट में जो चेंजेस आए 2014 के पहले तो सर एक्सपोर्ट को लेकर के इतना नेगेटिव व्यू होता था, कोई सोचता भी नहीं था कि भारत एक्सपोर्ट कर भी सकता है।
जी।
2016 में जब एसओपी पहली बार रिलीज हुई एक्सपोर्ट परमिशंस को लेकर के, पहले साहब छह छह महीने साल साल भर लगते थे। आज सर एक्सपोर्ट परमिशंस मैं बोलूंगा इंडिया की one of the fastest in the world है और इसके लिए मैं भारत सरकार को बधाई देता हूं।
जी।
ये एक्सपोर्ट की पॉलिसीज का ही नतीजा है कि आज एक्सपोर्ट डिफेंस एक्सपोर्टर्स की लिस्ट में इंडिया का नाम सिप्री लिस्ट में विद इन 25 कंपनीज आने लगा है।
जी।
और मेरे को यकीन है ये जो अभी जो 10 से बारह हजार करोड़ का एक्सपोर्ट का अभी है हमारा, और जो हमारी मिनिस्ट्री ने और भारत सरकार ने एंड नरेंद्र मोदी सरकार की नेतृत्व में जो 5 बिलियन का जो एक्सपोर्ट का जो टारगेट लिया है 2025 तक, जिस तेजी से ग्रोथ हो रही है, हमको पूरा यकीन है कि ये एक्सपोर्ट टारगेट पूरी तरह मैच्योर होगा और हम शायद टॉप 10 एक्सपोर्टिंग कंट्रीज के अंदर आ सकेंगे दुनिया के।
जी। जी आ, बिल्कुल। एक बड़ा जो मैं बताऊं आपको कि फिलीपींस ने हाल ही में भारत से ब्रह्मोस का anti ship variant supersonic cruise missile के लिए एक समझौता आ, किया है और इसे काफ़ी एक पॉजिटिव दृष्टि से देखा जा सकता है सुनील जी आ, कि इतना बड़ा एक डील भारत के साथ किसी देश ने की, वरना सुनने में ये आता था कि रक्षा खरीद के लिए भारत ने किस देश से डील की, ऐसा दौर अधिक देखा हम लोगों ने। लेकिन एक परिवर्तनकारी दौर है कि जिसमें भारत से दूसरे देश रक्षा सामग्री खरीदने के लिए डील कर रहे हैं, समझौते कर रहे हैं। लेकिन मैं एक बात ये समझना आपसे चाहता हूं कि क्या ये एक हिचक थी कि प्राइवेट सेक्टर रक्षा के क्षेत्र में आएगा, क्या सक्षम है या नहीं है, देश की जरूरत पूरी कर पाएगा नहीं कर पाएगा, विदेश से खरीद फरोख्त करेंगे तो कैसे करेंगे, इस तरह के क्या सवाल थे? वो हिचक टूटी है?
हाँ, वो जनरल दुआ ने इसको टच किया था।
जी।
बड़ा इंटरेस्टिंग है कि शायद प्राइवेट उद्योग की बात कर रहे हैं, क्योंकि डिफेंस पीएसयू तो पहले भी थी, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड था, लेकिन प्राइवेट इंडस्ट्री की कैपेबिलिटी, सक्षमता सक्षम है या नहीं है, मैं ये नहीं जानता क्या वजह रही होंगी उस वक्त उस हेजिटेशन के लिए।
जी बिल्कुल, जी, जी।
लेकिन हम लोगों ने इंडस्ट्री एसोसिएशन से 1995 से प्रयास करना शुरू कर दिया था और गवर्नमेंट में भी बात होनी शुरू हो गई थी कि प्राइवेट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट किया जाए। उसको थोड़ा और बढ़ावा मिला जब 2000 में कारगिल का कॉन्फ्लिक्ट हुआ, तो उसको थोड़ा और ट्रैक्शन मिला। फिर बातचीत चलती रही, लेकिन बहुत ज़्यादा कुछ गति नहीं आई थी उसमें। और ये गति, जैसा मैंने कहा, ये पॉलिसीज़ वगैरह पाँच सात साल में जो उनमें उन्होंने पूरा एक अच्छा शेप ले लिया। कंसल्टेटिव प्रोसेस जिसको नीरज ने भी अभी टच किया, कंसल्टेटिव प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब तक स्टेक होल्डर के साथ आप बैठ करके और फिर पॉलिसीज़ नहीं बनाएंगे तब तक वो कारगर नहीं होंगी।
जी।
तो वो हो गया है, अच्छी पॉलिसीज़ बन गई हैं। एक्सपोर्ट के लिए आपने बात करी, एक्सपोर्ट में जैसा नीरज ने कहा, सीपरी एक लिस्ट है जो विश्व के उन देशों देशों के बारे में एक लिस्ट बनाती है कि कौन कितना एक्सपोर्ट कर रहा है डिफेंस इक्विपमेंट का। उसमें पहली बार टॉप 25 नेशंस में हमारा नाम आया, ट्वेंटी थर्ड था शायद। और अभी जो आपने ब्रह्मोस के बारे में कहा वो एक बड़ी डील है, लेकिन उसके साथ साथ प्राइवेट इंडस्ट्री लेड एक्सपोर्ट बहुत अच्छी मात्रा में हो रहा है।
जी।
और वो शायद इसलिए भी हो रहा है क्योंकि प्राइवेट इंडस्ट्री इस चीज़ को बखूबी समझती है कि प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी होगी, कॉस्ट कॉम्पिटिटिवनेस होगी, तभी वो बिकेगा। तो हमारा जो प्रोडक्ट हमारी इंडस्ट्री बना रही है वो क्वालिटी के ऊपर भी ध्यान दे रही है, क्योंकि डिफेंस में 19 और 18 नहीं चलेगा, 20 है तो 20 ही चाहिए, 21 हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि लाइफ स्टेक पे है उस पर्टिकुलर सिचुएशन में।
जी।
और बहुत सारे ऐसे देश हैं जो यूरोपियन और वेस्टर्न प्राइसेस पे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। वहाँ पर हमारे हमारे लिए बहुत अच्छी जगह है, हम बहुत एडिक्वेटली, बहुत एडवांटेजियसली प्लेस्ड हैं उनको आ, अपने इक्विपमेंट्स देने के लिए। आ, सरकार की कई एजेंसीज बहुत प्रोएक्टिवली इस वक्त काम कर रही हैं, खाली मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस नहीं है।
जी।
उसके अलावा जो और एजेंसीज इंटरनेशनल डायलॉग स्थापित करती हैं वो हैं, उनके साथ भी इंडस्ट्री एसोसिएशन जुड़ी हुई है। और जो डिफेंस अटैचीज़ हैं, डीएज, हमारे मिशंस में और हमारे एम्बेसीज़ और हाई कमीशंस में, उनका भी रोल बहुत प्रोएक्टिव हो गया है।
जी।
आज उनको भी एक ये वो दिया गया है मैंडेट कि वो अपने जिस देश में वो तैनात हैं उस देश में क्या रिक्वायरमेंट है, कितनी रिक्वायरमेंट है, ये चीज़ें पता करके और इंडस्ट्री एसोसिएशन को बताएं।
आ, सुनील जी, अगर चुनौती की बात मैं करूं कि रक्षा क्षेत्र में ठीक है निजी क्षेत्र की भागीदारी बड़ी है, सरकार भी चाहती है कि निजी क्षेत्र बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा ले, देश की अर्थव्यवस्था को भी लाभ हो, निजी क्षेत्र को भी लाभ हो, देश आत्मनिर्भर भारत भी बने, लेकिन चुनौतियों की चुनौती की अगर मैं बात करूं तो सबसे बड़ी चुनौती आप क्या देख रहे हैं इस सेक्टर के लिए जो अभी भी आप महसूस करते हैं?
देखिए, चुनौती एक तो टेक्नोलॉजी की है, क्योंकि जो हाई लेवल टेक्नोलॉजी है जैसे एरोस्पेस में, वो कुछ देशों के पास है, हम अभी उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। तो टेक्नोलॉजी और उसका एक्सेस, अपनी देशी रिसर्च एंड डेवलपमेंट, जब तक हमारा आर एन डी और सुदृढ़ नहीं होगा और हमारी अपनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ नहीं होंगी, तब तक हम कहीं ना कहीं डिपेंडेंट रहेंगे। तो आर एन डी बहुत महत्वपूर्ण है।
जी।
प्रोडक्शन का एक बड़ा एलिमेंट होता है फाइनेंस। बाहर के देशों में जो देश रक्षा उत्पाद से जुड़े हुए हैं वो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, उनके यहाँ फाइनेंस दो परसेंट पे, डेढ़ परसेंट पे हो सकता है, कहीं कहीं पर बिना ब्याज के उपलब्ध है। हमारे यहाँ अभी कॉस्ट ऑफ फाइनेंस बहुत ज़्यादा है और उस कॉस्ट ऑफ फाइनेंस को अगर किसी प्रकार से कम किया जा सके या कम से कम उसको प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के रेट्स पे लाया जा सके तो उसका भी बहुत बड़ा असर पड़ेगा।
जी। जी। नीरज जी, ये बात मैं आपसे भी समझना चाहूंगा। ठीक है, आत्मनिर्भर भारत के लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं, निजी क्षेत्र को तमाम तरह की सुविधाएं दी जा रही हैं, जो पॉलिसी स्तर पर है उसमें भी संशोधन सुधार किए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी आप कोई चुनौती देखते हैं? क्या सबसे बड़ी चुनौती है रक्षा के क्षेत्र में निजी क्षेत्र के लिए?
मैं साहब, जैसा सुनील जी ने बोला आर एन डी, तो आर एन डी के लिए साहब सबसे बड़ी जो चुनौती जो मेरी समझ में हम प्राइवेट इंडस्ट्रीज को आती है, getting the right talent.
जी,
Talent जो एक डिफेंस इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग या डिजाइन एंड डेवलपमेंट की मेंटालिटी को समझता है। तो वो टैलेंट कहां से आएगा? वो टैलेंट साहब हो सकता है कुछ ऐसी फोकस्ड हमें एजुकेशन डेवलप करनी होगी क्या देश में, जो इस रिक्वायरमेंट को समझ पाए, जो निकल के आए और इंडस्ट्री की मदद कर पाए, एक सही प्रोडक्ट को सही समय पे बना पाने की क्षमता डेवलप कर पाए इंडस्ट्री।
जी,
तो sir talent I believe is the biggest challenge आज की तारीख में।
जी।
और दूसरा साहब क्या होता है कि इस इंडस्ट्री में क्या from product development to real business implementation का जो जेस्टेशन और जो साइकिल है वो इतना लंबा है कि availability of finance for certain small medium industries, I think ये एक और बड़ा मुद्दा है जिसको अगर थोड़ा सा पुश मिलेगा तो मेरे को लगता है कि डिफेंस इंडस्ट्री की जो ग्रोथ होनी चाहिए उसमें और पहिए लग पाएंगे।
जी।
ये मेरे हिसाब से दो एक अहम मुद्दे मेरे को लगते हैं।
जी।
Satish Dua साहब, आप कैसे देखते हैं, खासतौर से जब हम बात रक्षा क्षेत्र की कर रहे हैं और निजी क्षेत्र की भागीदारी को, तो ठीक है दूसरे देशों से कारोबार करने के लिए रक्षा के उपकरणों के लिहाज से कोई भी फैसला हो सकता है, प्राइवेट कंपनी है कुछ भी कर सकती हैं, लेकिन देश के नज़रिए से अगर मैं बात करूं, देश की सेनाओं के नज़रिए से बात करूं, तो वो कौन से क्षेत्र में है जिसमें भारत को तेजी के साथ काम करने की आप जरूरत महसूस करते हैं आज कि तेजी के साथ काम उस क्षेत्र में होना चाहिए?
देखिए, क्षेत्र गिनाने के बजाय मैं कुछ और कहना चाहूंगा।
जी।
जि, जिस तरीके से डिस्कशन हमारी चल रही है, जैसे चुनौतियों की आपने बात की, मैं ये आपको बताना चाहूंगा जो जो इस बात में अभी बहुत वैलिड है कि कि सेनाएं क्या कर सकती हैं।
जी जी,
सेनाएं ये जो अभी प्राइवेट सेक्टर की जो प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्री, जब चाहे एमएसएमईज हो या बड़े बिजनेस हाउसेज हों, जब वो प्रोडक्शन कर रहे हैं डिफेंस इक्विपमेंट की, तो हैंड होल्डिंग करनी चाहिए आर्मी नेवी एयरफोर्स को अपने अपने प्रोडक्ट्स के लिए। पहले क्या होता था, शायद वो तहलका का जो कांड हुआ, जो बोफोर्स का उसको बहुत बहुत साल पहले जो हुआ, उसकी वजह से समहाउ डिफेंस इंडस्ट्री के साथ डिफेंस फोर्सेस का तालमेल, ये नीरज जी भी मानेंगे, दोनों मेरे को पैनलिस्ट मानेंगे कि तालमेल नहीं होता था, बल्कि एक किस्म से हमारे को एक डिस्करेज करते थे हम लोग इनसे तालमेल बनाने का।
जी।
या जैसे अब किसी भारत फौज ने अगर एक गन बनानी थी तो उनको कोई पुराना इक्विपमेंट देना जिसपे वो रिसर्च कर पाए, अनुसंधान करके एक चीज बना पाए। अब वो नजरिया बदल गया है और ये यही मैं पॉइंट बताना चाहता हूं कि अगर सेनाएं इंडस्ट्री के साथ मिलके काम करें, यानी अगर वो एक प्रोटोटाइप बनाते हैं, अगर हम उनका प्रोटोटाइप की ट्रायल्स करें, फिर उनको एज ए यूजर के नजरिए से अगर हम बता पाएं कि देखिए इसमें ये खामियां हैं और शायद कुछ सजेस्ट भी कर पाएं कि अगर ऐसे करो तो ऐसा हो जाएगा, तो फिर आ, उसके बाद वो दूसरा प्रोडक्ट लाते हैं।
हम्म।
और ऐसे अगर हम आपस में मिलके काम करें, क्योंकि वो हमारे लिए इक्विपमेंट बना रहे हैं और हम उसमें उनकी मदद करें, तो ये हमारे लिए भी अच्छा होगा और फिर उसके बाद जाहिर सी बात है कि वो डिफेंस एक्सपोर्ट्स के लिए भी अच्छा होगा और ओवरऑल एक, एक इकोसिस्टम तैयार होगा जो कि देश की आत्मनिर्भरता के लिए और सेनाओं की सुरक्षा और रीअश्योरेंस के लिए बिल्कुल वाजिब होगा।
जी हाँ बिल्कुल। सुनील जी, आपने हमसे चर्चा की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया Sansad TV से बात करने के लिए। और नीरज जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और सतीश दुआ जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद Sansad TV से बात करने के लिए। तो आज हमारे इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।